देखे अखलेश ने ट्वीट करके मौर्या का स्वागत किया और ये भी साफ तोर पर कर दिया ये साफ हो गया कि समाजवादी पार्टी में शामिल हो गया है स्वामी प्रसाद मौर्या और ये देखे तस्वीरे भी देखे कितनी तेजी से चीजे होती हैं अखलेश ने ट्वी यादों के साथ अपने आप में बहुत कुछ कहती है और स्वामी प्रसाद मौर ने पहले कैबनेट मंतरी के तौर पर अपना इस्तीफा दिया उसके बाद बीजेपी से वह दूरी बनाई उसके बाद उनके इस्तीफे में क्या कुछ कहा गया दलीतों और पिछडों की उपेक् कि वज़ा से आहत हो करके इस्तीफा दे रहा हूं और इधर पॉरण अखलेश यादों के साथ उनकी यह तस्वीर सामने आती है और ट्वीट करके अखलेश यादों उनका समाजवादी पार्टी में स्वागत करते हैं और देखिए मानस लगतार देखिए हम हर एक तस्वीर उत्तरपदेश चुनाओ की हम दिखा रहे हैं और स्यासी मायने अपने आप में बहुत कुछ बीजेपी को कितना घाटा और समाजवादी पार्टी को कितना नुकसान अभी यही आखलन होगा सबको कितना फाइदा देखिए भार्टी जन्ता पार्टी नुकसान के लिए पहले से तयार थी और मैं आपको बता दू कि जो केंजरी चुनाओ समीती की जो बैठा कुई थी उसमें भी स्वामी प्रसाद मौरिया का नाम नहीं था देखे स्क्रिप्ट ज़रूर पहले लिखी जा चुकी थी लेकिन डंगमंच पर किरदार आज आपके सामने एके करके आ रहे हैं पहले राजभौन को देखा हम लोगों ने और अब उसके बाद अखले शादों के साथ भी देख रहे हैं तो देखे यह सारी पठकता पहले ल लेकिन देखे भारती जता पार्टी भी एक बड़ी पार्टी है और उसके पास भी एक बड़े मजह हुए रणीट कार हैं तो उनको भी इस बात की आशंका थी कि स्वामी प्रसाद मौर्जा एन मौके पर पार्टी का साथ पोड़ सकते हैं क्योंकि बस्पा को जब उन्हें करके नेता भाषपा में शामिल होने लेगे ते इसमें स्वामी प्रसाद मौझा से लेगे बर्जेश पाठक तक के बड़े नाम ते जिनको बाद में ना केवल चुना लोगाएगा बलकि मंत्री पत दे करके भी शुशोबित किया गया तो इस बार देखिए बारी बीजेपी क के साथ पांस साल क में रहे असके बाद अब आखले शादों के साथ देरा रहें तो देखिए सियासत में ना दोस्ती इस्थाई होती है और ना दुश्मनी इस्थाई होती है बात मौके की होती है कि जब मौका मिला जिसके साथ मिला जहां पर सहुरियत हुई जहां पर देखा कि अपना फाइदा हो सकता है